गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सातवाहन वंश के संस्थापकों के बारे में या फिर सातवाहन वंश के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, हम लोगों ने मौर्य वंश के बारे में, मगध महाजनपद के बारे में और आपका जैन बौद्ध धर्म है उन उन सब के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त की थी। तो आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ से प्रत्येक वीडियोज़ को देखिएगा, क्योंकि सभी वीडियो इतिहास विषय की जो भी परीक्षाएँ लगती हैं उनसे संबंधित ही हैं। तो आप लोगों को हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि आपकी परीक्षा की तैयारी अच्छे से हो सके। तो देखिएगा, पढ़ते हैं सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था, ठीक है। तीस ईसा पूर्व में सुशर्मन के अधिकारी सिमुक अर्थात सिंधुक ने कण्व वंश को समाप्त कर सातवाहन वंश की स्थापना की। सातवाहन वंश महाराष्ट्र, आंध्र तथा कर्नाटक का उत्तरी भाग में विस्तारित था, ठीक है। सातवाहनों की उत्पत्ति के बारे में विद्वानों के अलग-अलग मत हैं। पुराणों में सातवाहनों को आंध्र जातीय या आंध्र भृत्य अर्थात नौकर कहा गया है। सातवाहनों का मूल क्षेत्र महाराष्ट्र था। कालांतर में इनका पूर्व इनका प्रसार पूर्व तथा पूर्व तथा दक्षिण की ओर हुआ था, ठीक है। तो देखिएगा, कण्व वंश के बारे में हमने पहले अच्छे से पढ़ लिया है, वहाँ पे आप देखिएगा कण्व वंश के बारे में। और ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में विंध्य पर्वत के दक्षिण में दो शक्तियां प्रबल हुई, ऊपरी दक्षिण के सातवाहन और कलिंग के चेदी। सातवाहन साम्राज्य के अंदर समस्त दक्षिणापथ सम्मिलित था और उत्तर भारत में मगध तथा मगध तक उसका विस्तार था। आंध्र सातवाहन राजवंश के इतिहास के साधन देखिएगा क्या क्या थे। सातवाहन वंश को जानने के लिए साहित्य, पुरातत्व, विदेशी स्रोतों की आवश्यकता पड़ती है। सातवाहन वंश की जानकारी के लिए मत्स्य व वायु पुराण उपयोगी सिद्ध हुए हैं। पुराणों में सातवाहनों को आंध्र भृत्य तथा आंध्र जातीय कहा गया है। पुराणों में कुल तीस राजाओं के नाम मिले हैं। सातवाहन वंश की जानकारी के प्रमाणिक स्रोत अभिलेख, सिक्के तथा स्मारक हैं, जो इस प्रकार से हैं। नागनिका का नाना घाट लेख जो महाराष्ट्र के पूना पूना जिले में स्थित है। गौतमी पुत्र शातकर्णि के नासिक से प्राप्त दो गुहालेख, गौतमी बलश्री का नासिक गुहालेख, वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी का नासिक गुहालेख, वशिष्ठी पुत्र पुलुमावी का कार्ले गुहालेख, यज्ञश्री शातकर्णि का नासिक गुहालेख। तो देखिएगा, कई बार ये एग्जाम में पूछ लेते हैं कि नासिक गुहालेख किसका है, ठीक है, कार्ले गुहालेख किसका है? तो ऐसे आपको ध्यान से देखना है इस वीडियो को। सातवाहन वंश से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा। पुराणों में सातवाहनों को आंध्र जातीय या आंध्र भृत्य अर्थात नौकर कहा गया है। इतिहासकार इन्हें स्थानीय जाति के निवासी मानते हैं। इस वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक शातकर्णि प्रथम था। इनका मूल क्षेत्र महाराष्ट्र था। कालांतर में इनका प्रसार पूर्व व दक्षिण की ओर हुआ। सातवाहन वंश का संस्थापक सिमुक जो 60 ईसा पूर्व से 30 ईसा पूर्व तक था। तो सातवाहनों का इतिहास सिसुक अर्थात सिमुक या सिंधुक के समय से प्रारंभ होता है। वायु पुराण का कथन है कि आंध्र जातीय सिंधुक या सिमुक ने कण्व वंश के अंतिम शासक सुशर्मा की हत्या करके तथा शुंगों की बची हुई शक्ति को समाप्त कर पृथ्वी पर शासन किया। सिमुक ने तेईस वर्षों तक शासन किया। सिमुक नाम का उल्लेख नानाघाट चित्र फलक अभिलेख में मिलता है। सिमुक के सात सिक्के भी इतिहासकारों को प्राप्त हुए हैं। नानाघाट के लेख में सिमुक को राजा सिमुक सातवाहन कहा गया है। जैन गाथाओं के अनुसार सिमुक ने जैन तथा बौद्ध मंदिरों का निर्माण करवाया था। सिमुक अपने शासन के अंतिम दिनों में दुराचारी हो गया था, जिसके कारण उसको मार डाला गया था। सिमुक की मृत्यु के बाद उसका छोटा भाई कन्ह या फिर कृष्ण राजा बना, क्योंकि सिमुक का पुत्र शातकर्णि अवयस्क था। कृष्ण ने अपना साम्राज्य नासिक तक बढ़ाया था। कृष्ण ने 18 वर्षों तक शासन किया था। कृष्ण के समय में एक श्रमण नामक महामात्र ने नासिक में गुहा का निर्माण करवाया था। यहाँ से प्राप्त एक लेख में कृष्ण के नाम का उल्लेख मिलता है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने सातवाहन वंश के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में हम आपको सातवाहन वंश के जो शासक हैं उनके बारे में भी बताएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।